हाय फ्रेंड्स, zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे कढ़ी पकोड़ा। इसे पकोड़ा कढ़ी भी कहते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। आसान फूड रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। कढ़ी पकोड़ा बनाने के लिए हमने यहाँ पर 250 ग्राम दही ली है। इस दही को पहले हम अच्छे से फेंट लेंगे। दही को हमने अच्छे से फेंट लिया है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे तीन टेबलस्पून बेसन। इसी के साथ हम इसमें सूखे मसाले ऐड करेंगे, जैसे कि हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर, एक टीस्पून नमक और अब ऐड कर देंगे हाफ टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट। इसी के साथ हम इसमें ऐड करेंगे एक मीडियम साइज़ की बारीक कटी हुई प्याज और दो छोटी हरी मिर्च जिनको हमने बारीक कट कर लिया है। इन सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि इसमें बिल्कुल भी लम्स ना रह जाए। हमने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। देखिए इसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं है। अब हम इसकी कढ़ी बना लेंगे। कढ़ी बनाने के लिए हमने यहाँ पर एक बर्तन लिया है। इस बर्तन में हम ऐड कर देंगे छाछ। देखिए पिछली वीडियो में हमने बटर बनाया था और बटर बनाते वक्त हमने मक्खन में से जो छाछ अलग की थी उस वक्त हमने आपको बताया था कि इसका इस्तेमाल करके हम आपको कढ़ी बनाना सिखाएंगे। इसलिए आज हम इसमें वही छाछ ऐड कर रहे हैं। इसकी क्वांटिटी एक लीटर है। अगर आप छाछ ऐड करना ना चाहो तो आप दही की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। जैसे कि हमने यहाँ पर 250 ग्राम दही ली है तो आप 500 ग्राम दही ले लें। 500 ग्राम दही के लिए उसमें तीन गिलास जितना पानी ऐड कर दें। अब हम इसमें हमारा दही का बनाया हुआ घोल ऐड कर देंगे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए अभी तक गैस की फ्लेम ऑफ थी। अब हम गैस की फ्लेम को ऑन कर देंगे और हाई फ्लेम पर इसमें एक उबाल आने देंगे। हाई फ्लेम पर एक उबाल आने के बाद गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और 20 मिनट तक इसे लो फ्लेम पर पकाएंगे। कढ़ी को हमने लो फ्लेम पर पकने के लिए रख दिया है। अब हम पकौड़ी तैयार कर लेंगे। तो पकौड़ी का घोल बनाने के लिए हमने यहाँ पर 150 ग्राम बेसन लिया है। अब हम इसमें कुछ सूखे मसाले ऐड करेंगे, जैसे कि एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, हाफ टी स्पून जीरा पाउडर, एक चौथाई टीस्पून गरम मसाला, एक चौथाई टीस्पून हींग और हाफ टी स्पून नमक।
इसी के साथ ऐड करेंगे हाफ टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट और ऐड कर देंगे दो मीडियम साइज़ की बारीक कटी हुई प्याज, एक टेबलस्पून हरा धनिया और दो छोटी हरी मिर्च जिनको हमने बारीक कट कर लिया है। और ऐड करेंगे एक टेबलस्पून तेल। इन सारे इंग्रेडिएंट को बेसन के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करके इसका घोल तैयार कर लेंगे। इस घोल को बनाने के लिए हमने आधा ग्लास पानी इस्तेमाल किया है। अब इसे ढककर पाँच मिनट के लिए रख देंगे। तो यहाँ पर इसे रखे हुए पाँच मिनट हो चुकी है। इस स्टेज पर हम इसमें एक चौथाई टीस्पून बेकिंग पाउडर ऐड करेंगे। देखिए, बेकिंग पाउडर हमें उस वक्त ऐड करना है जब हम इसके पकोड़े बना रहे हों। इसे इसके साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमें इस घोल की कंसिस्टेंसी को कुछ ऐसा रखना है। देखिए, हमने इसे ज़्यादा पतला भी नहीं किया और ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं है। इसी के साथ हमारा घोल पकोड़े बनाने के लिए बिल्कुल तैयार है। हमने यहाँ पर तेल अच्छे से गर्म कर लिया है। अब हम इसमें पकोड़े ऐड करेंगे। आप चम्मच की मदद से भी पकोड़े ऐड कर सकते हैं। गैस की फ्लेम को मीडियम रखेंगे इस स्टेज पर। कुछ देर बाद इनकी साइड्स को चेंज कर देंगे ताकि हमारे पकोड़े हर तरफ से अच्छी तरह फ्राई हो जाए। ये देखिए, हमने मीडियम फ्लेम पर पकौड़ों को अच्छी तरह फ्राई कर लिया है। अब इनको तेल में से निकाल लेंगे और बाकी के बचे हुए घोल में से भी इसी तरह पकौड़ों को मीडियम फ्लेम पर अच्छे से फ्राई कर लेंगे। ये देखिए, हमने कढ़ी को हाई फ्लेम पर एक उबाल आने के बाद लो फ्लेम पर 20 मिनट के लिए अच्छे से पका लिया है। इसकी कंसिस्टेंसी को हमें कुछ ऐसा रखना है। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसमें ऐड कर देंगे हमारे बनाए हुए पकोड़े। देखिए, हमने गैस की फ्लेम को ऑफ करने के बाद ही इसमें पकोड़े ऐड किए हैं। अगर आप चाहें तो पकोड़े ऐड करने के बाद इसे लो फ्लेम पर दो मिनट के लिए और पका सकते हैं, लेकिन हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसे एक बार हमने चला लिया है और इसे ढक कर पाँच मिनट के लिए रख देंगे। तब तक हम इसका तड़का तैयार कर लेते हैं।
जिस पैन में हमने पकोड़े फ्राई किए थे उसी पैन में हमने चार टेबलस्पून जितना तेल रख लिया है। इस तेल को हमने पहले अच्छे से गर्म कर लेना है। तेल अच्छे से गर्म हो जाए इसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे लहसुन की कलियाँ। तो हमने यहाँ पर पाँच लहसुन की कलियाँ ली है, इनको हमने सेंटर में से कट कर लिया है। अब लहसुन को गोल्डन होने तक मीडियम फ्लेम पर अच्छे से फ्राई कर लेंगे। लहसुन का कलर जब गोल्डन होने लगे तब हम इसमें एक मीडियम साइज़ की कटी हुई प्याज ऐड करेंगे। इसे एक बार चला लेंगे और प्याज को भी गोल्डन होने तक अच्छे से फ्राई करेंगे। देखिए गैस की फ्लेम को हमें यहाँ पर मीडियम ही रखना है। प्याज हमारी गोल्डन हो चुकी है। अब हम इसमें ऐड करेंगे दो सूखी लाल मिर्च, एक टेबलस्पून कड़ी पत्ता, एक टीस्पून साबुत जीरा और एक टीस्पून साबुत धनिया। इसे एक बार चला लेंगे। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई टीस्पून हींग। देखिए हींग हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ करने के बाद ही ऐड करेंगे। इसे चला लेंगे। इसी के साथ हमारा जो तड़का है वो तैयार है। यहाँ पर हमने कढ़ी को पाँच मिनट के लिए ढक कर रख दिया था। अब हम इस पर हमारा तैयार किया हुआ तड़का ऐड कर देंगे। अब इसमें ऐड करेंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे डिश आउट कर लेंगे। तो खाने के लिए तैयार है जायकेदार पकोड़ा कढ़ी। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। फिर मिलेंगे zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।